नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK ADHYAYA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नोबेल पुरस्कार टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs questions को, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों अभी हाल ही में नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड सभी छह क्षेत्रों में पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है। तो ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष किनकी याद में दिए जाते हैं? तो दोस्तों जो नोबेल पुरस्कार है ये प्रतिवर्ष अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा answer option number A, Alfred Nobel. दोस्तों जो अल्फ्रेड नोबेल हैं इनका जन्म 21 अक्टूबर 1833 को स्वीडन में हुआ था। इन्होंने दोस्तों डायनामाइट नामक विस्फोटक का आविष्कार किया था। इनकी जो दोस्तों मृत्यु है वह 10 दिसंबर 1896 को इटली के सैन रेमो में इनका देहांत हो गया था। दोस्तों ये जो नोबेल पुरस्कार की स्थापना है ये इन्हीं अल्फ्रेड नोबेल की याद में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 10 दिसंबर 1901 को। दोस्तों नोबेल पुरस्कार जो है ये पहली बार 10 दिसंबर 1901 को हेनरी डुनांट और फ्रेडरिक पसेसे को दिया गया था। दोस्तों नोबेल पुरस्कार की जो स्थापना है ये अल्फ्रेड नोबेल की याद में की गई थी। साथ ही नोबेल पुरस्कारों की जो दोस्तों घोषणा है यह प्रतिवर्ष अक्टूबर के महीने में की जाती है और प्रतिवर्ष दोस्तों यह जो पुरस्कार है ये अल्फ्रेड नोबेल की जो पुण्यतिथि है 10 दिसंबर को उस पर प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छह क्षेत्रों में। तो दोस्तों जो नोबेल पुरस्कार हैं यह प्रतिवर्ष छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं। छह क्षेत्र कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है दोस्तों भौतिकी के क्षेत्र यानी फिजिक्स के क्षेत्र में, दूसरा है रसायन यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में, तीसरा चिकित्सा यानी मेडिसिन, चौथा शांति यानी पीस के क्षेत्र में, पांचवा है अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स में और छठा है साहित्य यानी लिटरेचर में। तो दोस्तों ये कुल छह क्षेत्र हैं जिसमें नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष प्रदान किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2024 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2024 का जो नोबेल पुरस्कार है ये डेरॉन एस्मोग्लू, साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन, इन तीनों को ही जो दोस्तों हैं अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है।
दोस्तों जो तीनों अर्थशास्त्री हैं, इन्हें यह पुरस्कार राजनीतिक और आर्थिक संस्थानों के प्रभाव जो हैं उनको समझने एवं किसी देश की वैश्विक अर्थव्यवस्था की जटिलताओं को समझाने के लिए दिया गया है। तो दोस्तों ये जो पुरस्कार है अर्थशास्त्र के क्षेत्र का, इसे प्रदान करता कौन करता है? दोस्तों जो Royal Swedish Academy of Science है, ये स्वीडन में स्थित है। दोस्तों वो इस पुरस्कार को प्रदान करती है। इसके साथ ही देखें तो जो इस दोस्तों इससे पहले साल का जो नोबेल पुरस्कार था 2023 का, वो मिला था क्लाउडिया ग्लॉडिन को और यह पुरस्कार दोस्तों उन्हें दिया गया था महिलाओं के श्रम बाजार में स्थिति को समझने में शोध करने के लिए। तो दोस्तों याद रखिएगा कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में इन तीन लोगों को जो है यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है, भौतिकी के क्षेत्र में 2024 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number A, John Hopfield और जियोफ्री हिंटन। दोस्तों इन दोनों को ही जो है ये भौतिकी के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों जो अमेरिकी वैज्ञानिक हैं दोनों, जॉन हॉपफील्ड और जेफरी हिंटन, दोस्तों ये दोनों अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और इन्हें यह पुरस्कार दोस्तों मशीन लर्निंग को सक्षम बनाने वाली खोजों के लिए भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों यह जो पुरस्कार है यह Royal Swedish Academy of Sciences Stockholm जो स्वीडन में स्थित है उसके द्वारा प्रदान किया जाता है। दोस्तों इससे पहले का जो 2023 का नोबेल पुरस्कार विजेता थे वो थे पियरे एगोस्टिनी, ये फ्रांस देश से थे, फ्रैंक क्राउन्स जो हंगरी देश से थे और एनी लुई हुलियर जो भी फ्रांस देश से थे, इन्हें दिया गया था। तो दोस्तों फिजिक्स का जो क्षेत्र है इसमें दो लोगों को इस बार जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है। एग्जाम के पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में 2024 का नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी कि डेमिस हासाबिस, डेविड बेकर और जॉन एम जम्पर, इन तीनों को ही 2024 के केमिस्ट्री के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों ये जो पुरस्कार है, इस पुरस्कार का जो पहला भाग है यह डेविड बेकर को दिया गया उनके कंप्यूटेशनल प्रोटीन के डिज़ाइन के लिए। वहीं इस पुरस्कार का जो दूसरा भाग था ये संयुक्त रूप से डेमिस हासाबिस और जॉन एम जम्पर को कॉम्प्लेक्स जो प्रोटीन है इनकी संरचना की भविष्यवाणी के लिए दिया गया था। नेक्स्ट है कि दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये कौन प्रदान करता है? तो दोस्तों इसे Royal Swedish Academy of Science Sweden के द्वारा इसे प्रदान किया जाता है। साथ ही हम देखें दोस्तों तो 2023 में केमिस्ट्री के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार विजेता थे वो थे Moungi G Bawendi, Louis E Brus और एलेक्सी आई अकीमोव। और यह पुरस्कार दोस्तों उन्हें दिया गया था क्वांटम डॉट्स के आविष्कार और संश्लेषण के लिए। तो दोस्तों केमिस्ट्री में तीन लोगों को ये इस बार का जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है।
नेक्स्ट है, नोबेल शांति पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number B, Nihon Hidankyo. दोस्तों जो निहोन हिडानक्यो है इसे 2024 का नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों ये जो निहोन हिडानक्यो है ये जापान की एक संगठन है जिसे 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी के परमाणु बमबारी से जो लोग बचे उनके द्वारा सहायता प्राप्त परमाणु हथियारों के खिलाफ उनकी सक्रियता के लिए यह पुरस्कार इस संगठन को दिया गया है। दोस्तों यह जो पुरस्कार है यह नोबेल शांति पुरस्कार के नॉर्वे के ओस्लो में इसे प्रदान किया जाता है। मतलब दोस्तों ये जो नोबेल शांति पुरस्कार है इसे नॉर्वे ओस्लो में प्रदान किया जाता है, लेकिन इसमें जो प्राप्तकर्ता होते हैं उसे नॉर्वे की नॉर्वेजियन समिति के द्वारा चुना जाता है। दोस्तों इससे पहले 2023 का जो ये शांति पुरस्कार था नोबेल का, ये दिया गया था नरगिस मुहामदी को। और नरगिस मुहामदी को दोस्तों यह पुरस्कार जो है वो ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न का सामना करने हेतु उनके समर्पण के लिए दिया गया था। तो दोस्तों 2024 का जो नोबेल शांति पुरस्कार है ये निहोन हिडानक्यो को दिया गया है और ये जापान की एक संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकित्सा के क्षेत्र में 2024 का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, यानी कि विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन, इन दोनों को ही दोस्तों जो है चिकित्सा के क्षेत्र यानी मेडिसिन का 2024 का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों अमेरिकी वैज्ञानिक हैं ये दोनों, विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन। इनको दोस्तों माइक्रो आरएनए की खोज और पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन जीन विनियमन में योगदान हेतु चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों जो चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार है इसे प्रदान कौन करता है? तो दोस्तों इसे कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट स्वीडन के द्वारा प्रदान किया जाता है। इससे पहले दोस्तों 2023 के जो नोबेल पुरस्कार विजेता थे चिकित्सा में वो थी कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है यानी लिटरेचर में? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हांग कांग को। दोस्तों दक्षिण कोरिया की ये लेखिका हैं हांग कांग और इन्हें इनके गहन काव्यात्मक गद्य के लिए साल 2024 के साहित्य यानी लिटरेचर के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हान कांग दोस्तों साहित्य में नोबेल पुरस्कार पाने वाली ये पहली एशियाई महिला है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। एग्जाम में जैसे आपसे पूछा जाएगा कि साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है, पहली एशियाई महिला कौन है, तो दोस्तों हान कांग उसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एक दोस्तों साहित्य में नोबेल पुरस्कार की जो स्थापना है दोस्तों ये सन 1900 में की गई थी एवं प्रथम पुरस्कार जो है वो 1901 में दिए गए थे। दोस्तों इस पुरस्कार की जो राशि है वो है 11 मिलियन स्वीडिश क्रोन। इससे पहले दोस्तों 2023 में जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार था ये दिया गया था जॉन फोसे को और वो नॉर्वे देश से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number A, Linus Pauling. दोस्तों लीनस पॉलिंग जो है ये इनका फोटो है और इन्हें उन्नीस सौ चौवन में रसायन विज्ञान एवं उन्नीस सौ बासठ में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इन्हें दो क्षेत्रों में मिला, उन्नीस सौ चौवन में रसायन विज्ञान में, वहीं उन्नीस सौ बासठ में शांति के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये इनका फोटो है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन हैं? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number B, Malala Yousafzai. दोस्तों मलाला जो यूसुफजई हैं इन्हें 2014 के में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इन्हें दोस्तों पीस के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया। और दोस्तों मलाला यूसुफजई जो हैं ये पाकिस्तान देश से हैं, ये इनका फोटो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी एक क्षेत्र में अधिकतम कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया जा सकता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तीन लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number B, Rabindranath Tagore. दोस्तों रविंद्रनाथ जो टैगोर हैं इन्हें उनकी रचना गीतांजलि के लिए 1913 में साहित्य के नोबेल पुरस्कार यानी लिटरेचर से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number C, Mother Teresa. Next question है, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो जाएगा option number D, Marie Curie. दोस्तों मैरी क्यूरी को रेडियो एक्टिविटी की खोज करने के लिए 10 दिसंबर 1903 को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में यानी फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और दोस्तों जो मैरी क्यूरी हैं ये पोलैंड देश की रहने वाली थी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको आने वाले जो वीडियोज़ हैं इनके नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। आगे आपके लिए दोस्तों टेस्ट के दो क्वेश्चन आ रहे हैं जिनके आंसर्स आपको मुझे कमेंट्स में बताने हैं। क्वेश्चन है, पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? ये चार ऑप्शन है आपके पास।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? ये चार ऑप्शन है। दोस्तों इन दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर्स आपको मुझे कमेंट सेक्शंस में बताने हैं। साथ ही आपको मुझे ये भी बताना है कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए हम आपको मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you very much and wish you all the best.